जहें दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपका और हमारा प्यारा सा यूट्यूब चरनल लटनिंग टेपे तो आज हम लोग क्या पढ़ेंगे हम लोगों ने पिछले लेक्चर में आणडविक शिद्धान्स चालू किया था ठीक है उसमें हमने सारी चीजें पढ़ ली थ कि उसमें क्या क्या होता है सब चीजें हमने देख लिया था आज हम उसी के आगे से पढ़ेंगे कि इलेक्ट्रोनिक विन्यास क्या पढ़ेंगे हम लोग इलेक्ट्रोनिक कन्फिगरेशन से चालू करेंगे किसका मॉलिक्यूल का अणभू का क्या चालू करेंगे लेक्ट्र इसी के साथ हम लोग electronic configuration, electronic बिन्यास किसका molecules का चालू करते हैं, अडवो का, इसी में आज हम लोग energy उर्जा का जो diagram बनाते हैं, वो भी हम डेखेंगे, जो आप लोगों ने अगर अभी तक अपने college में पढ़ रखा होगा, लेकिन आपको बहुत ही आसान तरीके से मैं समझाने बाला हूँ, तो सबसे पहले electronic बिन्यास करना सीखते हैं, इसमें हम लोग आज bond order भी पढ़ेंगे, उसके बाद चुम्ब की वे ओहार भी पढ़ेंगे, चुम्ब की प्रकृत भी पढ़ेंगे, कौन सा अनु चुम्ब की है, कौन सा प्रति चुम्ब की है, पैरा मैगनेटिक इन सभी को मासानी से, फढ़ेंगे, सबसे पहला लेखिए आप total number of electrons, जिसमें किते हैं, इलेक्टरानों की संख्या, total number of electrons, इलेक्टरानों की संख्या जो है, वो अगर less than equals to 14, 14 या 14 इलेक्टरान से कम की अगर बात करते हैं, तो सबसे पहला हम लोग जो चालू करेंगे, इस को रट लीजिए, मैं जहां पर बोल दूँ, रट लीजिए, इसका मतलब आप इसको memorize कर लीजिए, इसको आप याद कर लीजिए, sigma 1s, sigma star 1s, इसको आप ऐसे बना सकते हैं, sigma 2s, sigma star 2s, उसके बाद, pi 2px equals to pi 2py, ठीक है, इसको एक डेक्ट में बनाएए, फिर उसके बाद, sigma 2 2pz और अंतिम आएगा, pi star 2px equals to pi star 2py, यही एक अंतिम ब्रेकट है, उसके बाद आप आगे लिख सकते हैं, वो क्या होगा, sigma star 2pz, ठीक है, तो maximum 14 एक्टरान ही भर जा सकते हैं, less than equal to 14 की बात करेंगे, ठीक है, यहीं तक आपको बढ़ना है, आप ये configuration अगर अच्छे से कर रहते हैं, तो आपके paper में आने वाले questions अगर आणविक शिद्धान से आते हैं, तो आप बिल्कुल आसानी से इसको कर पाएंगे, आणविक अच्छे से आते हैं, तो आपने configuration लिख लिए, अपने electronic विन्यास लिख लिए, आप यहाँ पे एक छोटा सा formula लिख लीजे, किसका bond order निकालने का, bond के order निकालने का जो formula है, वह का number of bonding electron, या फिर आबंध electronों की संख्या, minus प्रति आबंधन इलेक्टरानों की संख्या, बटा माइनस प्रति आबंधन इलेक्टरानों की संख्या बटा दो यही फॉर्मूला यहाँ पे है यह आप लोग अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए इससे आप लोग बॉन अडर भी निकाल पाएंगे असानी से यह सलेबस जो आप पढ़ रहें वो क्लास 11 जो है कमिस्ट्री में यह सलेबस है जो आप लोगों को पढ़ाया जाता अगर आप लोग 11 मोको तहुर्म पढ़के की बढ़ है खुछ बचचे 11 पढ़के की भी गये हैं लेकिन आप लोगों को बिल्कुल बिदिक्कत होने वाले दिना, मैं आपको अच्छे से बढ़ा दूँगा जिस्से आपका नमबर, जो आपका paper होने वाला है, इसमें दिक्कत होने वाली, नहीं है, तो सबसे पहला होगा क्या sigma venus होता है तो हम इसा कितना भर सकते हैं दो yes orbital है yes कक्षक है तो कितने लेक्टरान जाद जाद भर सकते हैं हम दो तो sigma 1 yes 2 ठीक है अब अगर हमको यहाँ पे इसका bond order निकालना हो तो कैसे निकालेंगे पहले बात आप जान लेजिए कि bonding और anti-bonding मैंने आपको बताया था कि जिसमें star लगा होता क्या होता यह देखिए sigma star 1s sigma star 2s और pi star 2px pi star 2py जितने में star लगा है यह सारे क्या होते हैं anti-bonding और फिर प्रति आबंधन इलेक्टरान यहाँ पे भढ़े जाते हैं जबकि जिस पे कोई star नहीं लगा हुआ है इन सभी पे क्या हो जाएंगे यह सारे bonding इलेक्टरान होते हैं जिसको हम लोग कह सकते हैं आबंधन इलेक्टरान होते हैं यह चीज आपको clear तो यहाँ पे आप देख पारे हैं जो दोनों इलेक्टरान भरे गए हैं वो किसमें भरे गए हैं आबंधन इलेक्टरानों की संख्या यहाँ पे क्या हो जाएगी क्योंकि यहाँ पे star लगा ही नहीं है star नहीं लगा है तो क्या हो जाएगा दो माइनस सुन्य बटा दो तो कितना जाएगा दो में से 0 गए दो और दो बटा दो क्या जाएगा एक आजाएगा तो bond order यहाँ से क्या निकल लेंगे आप असानी से एक निकल लेंगे और आप देख पा रहे हैं कि अब सबसे पहले यहाँ पर पढ़ते हैं चुम्बकी बेवहर भी इसी वक्त पढ़ते चलते हैं क्या पढ़ते हैं चुम्बकी प्रकृत भी पढ़ते चलते हैं कि आप लोग कैसे जानेगी कि कौन सा अनुचुम्बकी है कौन सा प्रतिचुम् प्रति चुम्बकी लिखने से अच्छा इसको डाया मगनेटिक या फिर दी से याद कलेजी डी को डाया मगनेटिक या फिर अनुचुम्बकी पी से पैरा मगनेटिक या फिर प्रति चुम्बकी मतलब जिसका बिवहार चुम्बकी के तरीके से थोड़ा सा कम हो जिसका बिवह एक चीज और लिख लिए जी अस्थाई तो या फिर stability को क्या कहते है हिंदी में अस्थाई तो कहते है stability या फिर अस्थाई तो जो होगा वो समानुपाती होगा या directly proportional होगा किसके bond order के अस्थाई तो जो होगा वो bond order के directly proportional होगा ये चीज आप इकदम important point बना करके note कर सकते हैं अगर आप J की तयारी करेंगे कुछ बच्चे होते हैं जो पॉलिटेकनिक डिप्लोमा करने के बाद उनका और पढ़ने का मन होता है तो वो क्या करते हैं lateral entry लेते हैं lateral entry क्या होती है जो बच्चे J में देते हैं 12 के बाद ठीक है जो बच्चे 12 के बाद J में देते हैं तो यही योजना अगर आप जोडेंगे मतलब आपको अगर ये information मैं थोड़ा सा बाद में दूँगा लेकिन मैं बता दूँँ आप lateral entry यहाँ पे कर सकते हैं आपके लिए पढ़ाई इतनी interesting होनी चाहिए आप आसानी से उसको समझ सकें पहला example हो गया दूसरा example हम लेते हैं कि इसका hydrogen के बाद कहता है helium HE2 पहले हम देखते हैं कि HE2 exist होता है कि नहीं बनता है कि नहीं क्योंकि इसको जाने के कैसे किसी भी तत्व के अड़वो को जिन अड़वों का bond order 0 नहीं होता है वो अस्तितम में आते हैं इसका मतलब वो प्रकृत में पाये जा सकते हैं जबकि जिसका bond order अगर 0 आ गया तो इसका मतलब वो प्रकृत में नहीं पाये जाएंगे उनके पाया जाने की संभावना एकदम क्या होगी शून नहीं होगी यह आप इस star point बना करके तीन star बना करके इसको लिख सकते हैं जिसका bond order 0 होगा उसका existence एकदम 0 होगा इस प्रकृत में तो यह ची 2 क्या होगा इसका configuration करेंगे इसके अंदर कितने electron पाया जाएंगे इसके अनुके दो दो 4 ठीक है चार electron पाया जाएंगे तो इसको कैसे लिखेंगे sigma 1s2 sigma star 1s2 क्या हो जाएगा sigma 1s2 sigma star 1s2 आप electronic भी नहीं से एक तरीकी से आप कोने में लिखते हुए आप आसानी सिसको भरते हुए चले जा सकते हैं तो यहाँ पे क्या होगा bond order निकालेंगे क्या निकालेंगे bond order तो number of bonding electron आबंदन elektron की संख्या कितनी हो जाएगी देखिए इस्टार जिसमें लाई गने लगा है दो फिर देखए अब ये क्या हो जाएगा अंटि-बॉंडिंग हो जाएगा ये क्या हो जाएगा प्रतियाबंधन व्हांके संस्थार्णों की इसीन ब्पटादो बटा दो बटा दो 2 मुझसे दो गया स्वून्न ने बटा दो तो दो electron यहाँ पे भी है, यह s orbital में, यहाँ पे भी दो electron है, इस कर्चक में, तो कितने हो जाएगा, यह paired है, सारे युगमित है, क्या है, सारे युगमित है, तो क्या हो जाएगा, यह dia-magnetic हो जाएगा, तो इसको आप D से लेख सकते हैं, यह अनुचुम्बकी हो जाएगा, hydrogen का अगर simple molecule होता तो 2 electron एक electron यहां से क्या हो गया एक electron यहां से चला जाएगा तो क्या हो जाएगा एक electron सिर्थ बचेगा यहां पे ठीक clear समझ में आना ज्यादा ज़रूरी है sigma 1s1 हो जाएगा क्या हो जाएगा sigma 1s1 हो जाएगा अब इसका हम निकालेंगे bond order bond order निकालने के लिए क्या हो जाएगा आबंधन electron की संक्या कितनी एक और प्रती आबंधन electron की संक्या सुन बटा दो बहलू कितनी आजएगी 0.5 अब यह देख करके आप चौक मत जाना कि किसी का bond order bond order क्या होता है कि अगर hydrogen का यह molecule जो बना था यहां पे यहां पे जो hydrogen का molecule बना था इस पे आप देख पा रहे हैं कि सिर्फ एक ही bond है ठीक है क्या है एक bond है तो एक bond का मतलब आप सोचेंगे कि यहां पे दो electron होना चाहिए कितने electron दो electron होना चाहिए इसका bond order कितना आना चाहिए एक आना चाहिए लेकिन आप अगर देख पाएंगे कि एक electron निकालने के बाद इसका bond order आ जाता है 0.5 यह फिर एक बटा 2 अब यहाँ पे देखेंगे कि यह paramagnetic होगा इसका चुम्बकी बेवहार paramagnetic होगा क्यों क्योंकि इसके पास एक electron हो था और एक electron जब यह सकचक में पाया जाएगा तो वो क्या होगा आयुगमित होगा आयुगमित होते ही क्या हो जाएगा यह paramagnetic आशानी से हो जाएगा क्लियर दोस्तों अब example number 4 जितने ज़्यादा example उतने ज़्यादा concept clear आप लोगों का चोथा example आप लोग लीजिए h2 minus क्या लीजिए h2 minus hydrogen का simple molecule दो electron एक electron इसमें क्या कर लिया और अपने तरीके से add कर लिया एक electron add करते कितना हो जाएगा दो एक तीन electron हो जाएगा कितने electron तीन electron हो जाएगा अब तीन electron के लिए हम क्या करेंगे electronic भी नियास करेंगे sigma 1s2 दो हो गया अब बचेगा एक तो sigma star 1s1 हो जाएगा क्या हो जाएगा sigma star 1s1 अब हम इसका निकालेंगे bond order bond order निकालेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे bonding electron हम दो है anti bonding electron अबंधन electron के संख्या दो और प्रति अबंधी electron के संख्या एक बटा दो दो मुसे एक गए एक बटा दो आ जाएगा मतलब 0.5 इसकी value आजाएगी आधा आजाएगी इसकी bond order h2 माइनस की भी अगर आपके लिए question में arise करता हूं यहाँ पर मतलब he2 तीसरा हुदारन ले लिया हापने h2 प्लस और चौथा हुदारन ले लिया है ह二 बाइट वाइट था ऐस चू नगा कित्छा गट प्लस का कित्छा वन वाइट था he2 का क्या था सोन्य था h2 का क्या था h2 का एक था तो सबसे पहले जान लिजे stability is directly proportional या क्या होगा यह समानुपाती होगा किसके bond order के तो bond order आप लोग निकाली चुके bond order हमने यह लिख दिया है अब अस्थाइट के जो order को लिखेंगे stability का जो order लिखेंगे तो सबसे जादा किसकी होगी h2 की हो जाएगी यह तो आपको clear हो गया अब आप देख पारे हैं सबसे पीछे जो होगा वो क्या होगा आप यह भी लिख सकते हैं he2 क्या हो जाएगा सबसे पीछे जो आप लिखेंगे वो हो जाएगा he2 लेकिन अब आप द इलेक्टरानों की संख्या जिसमें सबसे कम होगी वही इलेक्टरानिक कन्फिग्रेशन जो होगा वही सबसे जादा इस्टेबल होगा उसकी अस्थाई तुझे होगी वो सबसे जादा होगी जितना कम प्रतियाबंधी इलेक्टरानों की संख्या प्रतियाबंधी इलेक्ट ठीक है जितनी कम इलेक्ट्रानों की संख्या प्रतिया बंदी इलेक्ट्रानों की संख्या जितनी कम उतनी ज्यादा उसकी अस्थाइद उतनी ज्यादा उसकी stability हो जाएगी ये भी आप 2 star बना करके लिख सकते हैं clear हो गया तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा अब electronic बिना सर्के करके देखिए यहाँ पर एक लेक्ट्रान था ना ही जाएगा तो जिसमें कम सबसे कम किसमे ही H2 plus में सबसे कम है तो H2 plus में प्रतिया बंधिल टरनों की संख्या कम तो इसका bond order सबसे ज़्यादा किस से ज़्यादा हो जाएगा H2 minus से clear आपको concept एकदम clear होना चाहिए एकदम crystal clear क्या कहता है इसको crystal clear मतलब x, y, z सारी axis में अगर आप से किसी ने भी पूछ लिया मतलब आप college में जाएए किसी भी बच्चे से अगर आपको पूछना हो मतलब कहते नहीं कि आप लोगों कि इस time में होता है competition रहता प्रतियस परदर रहती है कि भाई तू बता दे या फिर किसी भी दोस से आप पूछ सकते हैं female friends से आप पूछ सकते हैं कि अच्छा है मुझे ये बता दे कैसे होगा question तो मतलब आप ऐसे पूछने के लिए जाए ठीक है फिर नहीं बता पाएगा उसको पता ही ने होगा ये concept जो आपको पढ़ लेंगे आपको पता होगा यहाँ पर ठीक है clear हो गया अब हम लोग क्या करेंगे एक तीज और आप लोग नूट कर लीजे जल्दी से मैं आपको लिखवाता हूँ कि bond की जो लंबाई होगी क्या होगी जो bond length होता है bond length जो होगा वो व्यूत्क्रमन पाती होगा किसके bond order के bond order के व्यूत्क्रमन पाती क्या होगा bond length होगा bond की लंबाई जो होगी वो व्यूत्क्रमन पाती होगी किसके bond order के यही order जो आपने यहाँ पे लिखा है h2 फिर उसके बाद h2 plus फिर उसके बाद h2 minus, फिर he2 लिखा था जो आपने, वही order क्या हो जाएगा, just उल्टा हो जाएगा, सबसे जादा bond length किसकी हो जाएगी, he2 की हो जाएगी, फिर उसके बाद h2 plus की, फिर उसके बाद h2 की हो जाएगी, यही just order हो जाएगा, किसके लिए, bond length के लिए, क्योंकि bond order क जस्ट उल्टा होता है यही order क्या हो जाएगा हम इसको reverse कर देंगे जस्ट क्या कर देंगा हम इसको उल्टा कर देंगे अब हम एक example दो example और लेते हैं उसी साथ आपका यह concept होता है clear फिट धीर धीरे करके हम 14 electron से जादा उसके बाद फिर और सारे example हम करते हुए चले जाते हैं यह li2 लेते हैं क्या लिए हमने li2 लिया li2 में कितने electron होते हैं 6 electron होते हैं कितने electron होते हैं 6 तो क्या हो जाएगा sigma 1s2 sigma star 1s2 उसके बाद क्या हो जाएगा sigma 2s2 यह हो जाएगा इसका electronic अब जल्दी सम निकालेंगे यहां पे bond order जल्दी करतें क्योंकि आपका concept होगा है clear आब अब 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 आप देखेंगे कि इसका चुम्ब की बेवहर मतलब magnetic behavior क्या होगा यहां पे तो देख पाएंगे कि yes orbital के दो ही electron भरे जा सकते हैं दो electron इसमें दो electron इसमें दो electron इसमें सारे paired हैं सारे युगमित हैं तो क्या हो जाएगा यह डाया magnetic हो जाएगा अनुचुम्ब की हो जाएगा अगर मेरे pronunciation में कोई भी दिक्कत आती है मेरे क्या कहते हैं उसको आप मतलब उच्चारण में हिंदी में या अंग्रेजी में कोई दिक्कत आती है तो मैं छमा परार्थी हूँ अगर आपका मतलब मैंने English का जो translation किया है अनुवा MY एलाय है टू फ्लस कितना आ कुछ रएगगा यहां पर पांच रह जाएगा ठींख्या में स्थी eh S1 जरा सॉ अब बचा एक रह एक और टा है क्या हो जायका सिगमा टूस वन शिमा-टू-एश वन आते ही क्या हो जाएगा यहां पर अब अब अबंधन ले टरणों की संख्या दो एक तीन में से दो गए एक बटा दो एक बटा दो आ जाएगा यहाँ पे एक बटा दो आते ही क्या हो जाएगा इसकी वैलू हो जाएगी पॉइंट फाइफ पॉइंट फाइफ आते ही बॉण ओडर की वैलू आ गई अभी मैं जब सारे चीजे आपको बता रहा हूँ भी मैं आपको ट्रिक भी बताऊंगा क्या बताऊंगा ट्रिक ट्रिक ही तो मज़ा है आप लोगों को याद करने का जैसे ट्रिक आप याद करेंगे आपके दिमाग में फीड हो जाएगा ट्रिक याद करते कहेंगे वाहर सी सर आपने कितना अच्छा समझा दिया हम लोगों को मतलब फिर बाद में आप लोग क्या करेंगे धन्यवाद करेंगे बारम बार धन्यवाद करेंगे हमको जो बच्चे इस वीडियो को नहीं देख पाएंगे उनको बिल्कुल पस्तावा होने वाला है अब क्या होगा इसका चुमळ की भियो आप देखेंगे तो यहां पर हम देख पा रहे हैं कि एक लेक्टरण है यसारबिटल में मैकसिमम मैक्सिममों दो लेक्टरण भर तर लेकिन यहां पे कितना एक है तो यह क्या हो जाएगा प्रति चुम्बकी या फिर पैरा मेंगेनेटिक behavior इसका हो जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों, भाईयों और बेहनों क्लियर अब इसके गर stability की बात करें, अब देखिए एक question आप और कर सकते हैं LI2 minus का भी कर सकते हैं इसमें कितने electron हो जाएगे, साथ electron हो जाएगे इसका आप लोग question अपने आप से practice करिएगा practice it yourself, अपने आप से practice करिए इसको अब मैं इसका boundary निकाल देता हूँ कितना आजाएगा, एक बटा दो आजाएगा 0.5, ठीक है क्या हो जाएगा, 0.5 अब देखिए, जैसे मैं ने पिछला आपका concept, समझाया stability के लिए जो order बताया style के लिए जो order बताया था हमने वो कैसे बताया था 0.5 इसका भी आ गया 0.5 इसका भी आ गया 0.2 य्लाई 2 प्लस का और इसका आ गया 1 तो य्लाई 2 का तो सबसे जादा हो गया अब देखेंगे कि anti-bonding electron यह प्रतिया बंधन electron की संख्या सबसे कम किसमे है यहाँ पर कितनी है? 2 यहाँ पर कितनी होगी? यहाँ पर आप जब electronic विन्यास करेंगे तो कैसा electronic विन्यास आगा? मैं बता ही देता हूँ sigma 1s2, sigma star 1s2, sigma 2s2 और यहाँ पर क्या हो जाएगा? sigma star 2s1 आजाएगा, क्या जाएगा? sigma star 2s1 तो 2, 1, 3 electron हो जाएगा, कितनी electron? 3 electron यहाँ पर हो जाएगे जबकि यहाँ पर कितनी electron है? यहाँ पर electron की संख्या है 2 प्रतिया बंधन electron की संख्या 2 तो सबसे ज़्यादा stability किसकी हो जाएगी सबसे कम जिसमें होता उसकी stability ज़्यादा होती न तो किसकी हो जाएगी Li 2 प्लस की फिर उसके बाद यहाँ पे 3 लेक्टरान था इसकी stability क्या हो जाएगी कम हो जाएगी इसके चिरता क्या हो जाएगी kleiner की कम हो जाएगी यह हो गया हमारे स्थाइतों का order अस्थाइतों का order आते हjung이 यही bond hour का भी हो जाएगा bond order का यही order stability का यही order ठीक है bond order हो गया stability हो गया bond length जाओगा bond की लंबाई जोगी इसके उल्टा हो जाएगी ठीक है stability आपने लिख लिया अब इसके बाद जब bond lens हो जोगा इसका उल्टा हो जाएगा just clear क्या हो जाएगा li2 फिर li2 plus फिर li2 minus clear आपका सारा concept clear होना चाहिए question कम करिए लेकिन आपका जो भी करिए अच्छे से करिए इतना example clear अब अगला example लिजे बी टू का क्या लिजे बी टू sigma 1s2 sigma star 1s2 sigma 2s2 sigma star 2s2 2 2 4 2 6 2 8 8 electron हो गए सारे paired हैं जब सारे युगमित हैं तो सबसे पहले हम क्या लिख देंगे कि यह क्या हो जाएगा आब अंदन लेक्टरान के इसका मतलब बीई टू का जो अडु होता है वो भी एकजिस्ट नहीं करता है वह भी हमारे प्रकृत्य में पाया नहीं जा सकता है अब अगला उदार्ण देते हैं बी टू का बी टू में कितना हो जाएगा हैइल यह यह और नहीं होते ही इसका करेंगे हम electronic configuration sigma 1s2 sigma star 1s2 sigma 2s2 sigma star 2s2 अब यहाँ पर pi वाला introduce हो जाएगा pi वाले का भी पर्चय यहाँ पर हो जाएगा pi 2px equals to pi 2pi पहले आप इसको क्या करेंगे ऐसे बराबर करके लिख लेंगे जैसे आपको configuration में बताया गया है आप क्या करेंगे इसको बराबर करके लिखेंगे जैसे आपने बराबर करके लिखा तो क्या होगा यहाँ पर अब बचा 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8 आठ एलेक्टरन हमने भर लिया था आठ एलेक्टरन भरते ही बचा और यहां पे PCF बारेन यहां पे होगा, तो एक electron है यहां पे बढ़ेंगे और एक electron यहां पे बढ़ेंगे, क्योकि बोरान का जो electronic बिन्यास होगा, simple वाला वो क्या होगा, 1 has to 2, 24, वैज़ और 2p1 होगा, जो 2p1 होते ही क्या करेंगे, एक electron यहाँ पर भरेंगे, एक electron यहाँ पर भरेंगे, इसका अलाग electronic विन्यास, atomic electronic इलेक्टरोनिक रिसिंग की बात कर रहा हूँ, आर्विक की बात कर रहा हूँ, यहाँ पर क्या है, यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर atomic की बात है, पर मार्विक की बात थी, ठीक है, आप अंतर अच्छे से कर पाईए, अब यहाँ पर हम निकालते हैं, इसका bound order, दो, दो चार, चार दो छे, छे हो गया, अब अब अन्धन एलेक्टरान, और दो दो चार, चार हो गया, प्रति अब अन्धन एलेक्टरान, बटा दो छे में से यहां पे एक है जाए जिस जाए चाहे जहाए जिस इल्लेक्टरानिक विन्यास में अपने bond order निकाल लिया है अपने चुंब की बेवहर भी निकाल लिया clear होगे अब बुरान के बाद क्या आता है बुरान के बाद आता है कार्बन कार्बन का करिए कार्बन में होता है 12 electron 12 electron sigma 1s2, sigma star 1s2 sigma 2s2 sigma star 2s2 pi 2px equals to pi 2py 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8 8 2 10 10 12 12 हमने यहां पर भर दिया यह सारे यूगमित होगे यूगमित होते ही डाया मेंगेनेटिक इसका निकालेंगे bond order बॉण ओड़र निकालेंगे तो क्या हो जाएगा दो दो चार दो चार दो चार बटे Carbon के बाद क्या जाएगा? Nitrogen आजाएगा. कि nitrogen के लिए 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 यापको इतना बड़ा लिखने के लिए आप क्या कर सकते हैं? इसको आप लिख लिए K-K, इन दोनों को K और इसको भी K, और इसको आप लिख सकते हैं K-K का होल्ड है. तो नाइटरजन की बात करेंगे तो इसके अंदर कितने एलेक्टरन होते हैं 14 तो इसका करिए electronic बिन्यास 2px equals to pi 2py तो दो यहां पर भढ दिया दो यहां पर भढ दिया इसके बाद क्या आता है इसके बाद आता है sigma 2pz तो यहां पर कितने electron हो गया था चार यहां पर चार चार आठ आठ दो दस दस दो बारा बारा दो 14 सारे युगमित हैं यहां पर भी सारे युगमित थे पेरड में थे यहां पर भी पेरड में थे यहां पर ऑट यहां दो चार के यहां पर गिनी है, 4, 4, 2, 6, 2, 8, क्या रिखने हैं, 8 8 नहीं, यहां पर 10 हो जाएगा, sorry, 2 यहां पर भी था, 2, 2, 4, 2, 6, 6, 2, 8, 8, 2, 10, 10 हो गए, अब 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 अबन्धन लेक्टरन, माइनेस, प्रति अब अबंधन लेक्टरन कितने हो जाएंगे, 2, 2, 4 बटा 2 10 में से 4 गये 6 6 बटा 2 कितना जाएगा 3 यह हो गया पूरा लिखने के बाद अगर आप KK को भी expanded form में लिखते हैं और KKDs को भी expanded form में लिखते हैं तो ऐसा लिखेंगे आप जबकि अगर आप इसको short form में लिखते हैं तो भी एक trick है यह बनाने का और ये लिखने के बाद भी स्थ nervous तो अगर आपको तीन चार लिखने के लिए आथा तो आप ऐसा कर सकते हैं carbon के लिए भी आप ऐसा कर दीजिए उसके भाद आप बुरान के लिए भी ऐसा कर दीजिए से आप टीचर को जाकर के दीजिए open challenge कि सर आप मुझे ये question बताईए मजे लेने के लिए नहीं सर अगर आपको मेरे से समझ में नहीं आता है या फिर मेरा थोड़ा सा trick आपको समझ में कम आता है तो आप ये teacher से जाकर की पुझी सर ऐसा कैसे हो रहा है ठीक है हम उदारन किसका लेते हैं N2 का हम कर लिए N2 माइनस का अगर हमको कोई दे दिया N2 माइनस में कितने इलेक्टरान होंगे पहले इलेक्टरान की संख्या केंते हैं क्योंकि हमारा जो ये electronic विन्यास था वो कितने इलेक्टरान के लिए था 14 जो हम कर चुके हैं nitrogen के molecule तक अ इलेक्टरानिक विन्यास के तरीके से कर रहे हैं उसके तरीके से होगा तो हाँ मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो electronic विन्यास आपने भी nitrogen तक किया है उसी के लिए ही ये भी होगा उसी के जैसा जबकि जो नियम है कि greater than 14 electron के लिए जो होगा वो दूसरा electronic विन्यास होता है जो मैं भी आपको आगे पढ़ाऊंगा clear तो nitrogen से ही मिल करके ये बना अगर N2 प्लस लिखेंगे तो कितने electron आ रहा था आएगा यहाँ पे 13 electron तो इसका electronic विन्यास तो obvious सी बात है इसी से ही करेंगे जो less than equals to 14 electronic वाला electronic विन्यास था जबकि N2 माइनस के लिए भी यही same formula लगेग भले ही ये 14 electron से ज़्यादा का electron है यही एक अपवाद है जो मैं भी आपको करके यहाँ पर बताता हूँ तो N2 माइनस के लिए हमने क्या किया यहाँ पे लिख दिया KK यहाँ पे लिख दिया KK यह किया P2PX equals to P2PY दो electron दो electron फिर उसके बात क्या जाएगा यहाँ पे आएगा sigma 2PZ में भी दो electron हो जाएगा अब भरेंगे हम P2PX equals to P2PY कितने electron हो गये थे 8, 8, 2, 10, 10, 2, 12, 12, 12, 12, 14 हमारे पास कितना है यहाँ पे 15 तो एक सिर्फ यहाँ पे भरेंगे कहाँ पर भरेंगे सिर्फ एक यहाँ पर भरेंगे अब हम निकालते हैं इसका bond order bond order निकालेंगे तो 2, 2, 4, 2, 6, 6 यहाँ पे आजाएगा आबंधन electron की संख्या और प्रती आबंधी electron की संख्या कितनी है एक बटा दो 6 में से एक गए पांच बटा दो कितना आजाएगा धाई आप इसको भी expanded form में लिख करके bond order निकाल सकते हैं तब भी यही आएगा ठीक है अब अगर आपको stability अस्थाइत्व का जो order लिखना हो अस्थाइत्व को आपको order लिखना होगा वो कैसे होगा यंटू का जो bond order आया था वो कितना आया था वो आया था तीन तो इसकी stability जादा हो जाएगी किस से यंटू माइनस से यह order आप लिख सकते हैं आप यंटू प्लस के लिए भी अपनी तरीके से solve करके देखिए expanded form में भी sort form में लिख करके देखिए उसका bond order निका लिए उसका चुम्बकी बेवहर भी निका लिए यहाँ पे अयुगमित था अयुगमित होते ही क्या हो जाएगा यह पैरा मैगनेटिक हो जाएगा जैसे ही आपने एक देखा तीन देखा पांच देखा तीन तो आएगा यह नहीं प्रतिचुम्बकी हो जाएगा क्लीर हो गया, अब हम लोग क्या करेंगे, अब दीर दीर हम लोग आगे बढ़ेंगे, किस पे, ट्रिक पे, आपको मैं बीच में ट्रिक पता रहा हूं, जिस से बच्चे आसानी सी इस ट्रिक को देखें, और अब क्या कर लें, इसको याद कर लें, यन्टू प्लस का मैं आपको दिया हूँ हूमवर्क इसको याप करिए हूमवर्क में और आप इस्टिबिल्टी लिखिए बॉन्ड ओडर लिखिए अस्थाइत वो लिखिए आप सारी चीज़े अपने कॉपी पिन में लिखिए इसका मैगनेटिक चुम्बकी बेवहार लिखिए मैं हिंदी में बोल रहा हूँ अंग्रेजी में लिख रहा हूँ हिंदी भी लिखता हूँ कुछ चीज़ों की अगर आपको समझ में नहीं आता तो आप बिल्कुल कमेंट सेक्शन में जा करके पूछ सकते हैं तो लिखिए सौर्ट कट ट्रिक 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 तीन चार श्टर बनाई जल्दी से यहाँ पे यतना बना सके पांच श्टर छे श्टर दस श्टर तो यहाँ पे लिखिए लेक्टरानों की संख्या दस लेक्टरान 11 लेक्टरान 12 लेक्टरान 13 electron, 14 electron, 15 electron, 16, 17, 18 18 electron तक के trick मैं आपको बदाता हूँ कितने 18 18 electron तक को trick आप लोग लिखिए अब देखिए यहाँ पे आपको कहां से चालू करना है center से हम पकड़ते हैं 14 को center क्योंकि 1, 2, 3, 4, 5 नमबर पर यहां से भी आ रहा है अगर आपको paramagnetic और diamagnetic लिखने के लिए आता है तो आप क्या करेंगे तो आपको electronic बिन्यास करना ही होगा यह trick किसके लिए है? bond order के लिए है अस्थाइत वो निकालने के लिए इन सारी चीजों के लिए आपके लिए trick बता रहा हूँ है तो 3 इसका हो गया 2, 2, 1.5 और 1 आप इसको ऐसे घटते हुए करम में अब इसको फिर से घटते हुए करम में 3, 2, 2, 1, order समझ में आ गया यहां से नीचे जाएंगे तो घटते हुए करम में फिर उपर जाएंगे तो क्या हो जाएगा? घटते ही करम में जाएंगे उपर भी आप नीचे भी जाएंगे तो घटते करब में 3 से आपको चालू करना थी 0.55 गटाते जाए है यहाँ पे भी 0.55 गटाते जाए है आधा-धा, ढाई 2,1, ढाई 2,1, ढाई 2,1, यह हो गया आपका साओर ट्रिक clear, यह आप लोग इसको कर लीजिए याद, रट लीजिए इसको, ठीक, आप मैं यहाप एक question देता हूँ, जल्दी से आप लोग करिए, आपको क्या पताना है, bond order बनाना है, क्या पताना है, A, B, C, D, 4 option मैं आपको लेता हूँ, जल्दी जल्दी लिखिए आप लोग, साइनाइड, C, N, N, O, O, 2, 2, और C, N, माइनस, जल्दी से आप लोग, मैं आपको 10 सेकंड का whole timing देता हूँ, आप लोग इसको जल्दी से लिखिए, कितने इसका bond, पहले आप electron के संख्यागी निए, और C, N, कर्बन में कितने electron हो गया, ह, ही, ली, ब, ब, क, क्या हो गया, 6 electron हो गया, 6 electron हो गया, 6 electron हो गया, 7, 7, 6, 13 electron, 13 electron के लिए, bond order कितना हो गया, धाई, तुरंद लिखिए, धाई, इसको table बना दो में बिलकुल टाइम नहीं लेगाए, पहलेगा, टेबल कहीं पे भी आगया, बाउन ऋडर निकलने के लिए, टेबल बना लेजिए, जली से लिक्टरनों के संखिया की नीए तुर्ण बाउन ओडर लिखिए, यह नो के लिए, साथ, पंद्रा, पंद्रा के लिए कित्ता हो गया, स्वरी, कित्ता हो गया, इसके लो जाएगी दो अब cn- carbon के लिए किता हो जाएगा 6 nitrogen के लिए 7 7 6 13 13 हो गया 14 electron 14 electron के लिए 1 order किता हो गया 3 आपको ऐसे ही trick के साथ आसानी से questions कर सकते हैं यह question आपका होता है end अब हम लोग चलते हैं अगले पार्ट पे जो की क्या है जो की है energy diagram क्या है energy diagram बनाते हैं less than 14 electron के बनाएंगे उर्जा अस्तर डाइग्राम बनाएंगे किस के लिए greater than 14 electron के लिए लिए उर्जा अस्तर अस्तर अनरजी लेवल डाइग्राम लिखिए असके बद आप लोग जल्दी जल्दी बनाईए यहां पे मैं बनाता हूँ यह हो गए हमारे atomic orbital पर्माडवी कक्षक हम बन बना दिये पहले यहां पे क्या बना दिये पर्माडवी कक्षक बना दिया हमने ठीक है यह बना दिया हमने पर्माडवी कक्षक यह बना दिया पर्माडवी कक्षक यह हो गया 1S यह हो गया 1S यह हुआ सिगमा 1S यह हुआ सिगमा 1S यह हुआ सिगमा सिटार 1S अब हम बनाते हैं सिघ्मा अब 2S के लिए बनाते हैं यहां पे हुआ 2S, बना it, आप लोग ऐसे ही बनाएंगे क्योंकि यह सारे क्या होंगे और यह energy level डाइगरम है क्या है energy level डाइगरम बनाब इसका मतलब energy इसे ही बढ़ते क्रम में ऊपर की तरफ जाएगी ठीक है यह हो गया, 2S, यह 2S है, यह जो इफर साइड में बन रहे हैं, वो सारे क्या है? वो सारे है, atomic orbital, वो सारे परमारवी कख्चक हैं, और जबकि यह जो बीच में बन रहे हैं, क्या है? मॉलिकुलर то और और यह अड़ी कख्चक सकते हैं यहां पर छे भरे जा सकते हैं लेकिन जो इसके बाद एक यहां पर तीक है ऐसे बनाईए इसको जल्दी जल्दी आप लोग इसको थोड़ा सा अच्छे से बनाईएगा, यहां पे drawing में बना रहा हूँ, pin type पे आप लोग इसको और तरीके से, अच्छे से अच्छे तरीके से बनाने की कोशिस करिएगे, इतना अच्छा आप इसको scale से draw करेंगे, उतना ही बढ़िया यह बनने वाला है, यह क् लिखिए पाई टू पी एक्स यहां पे लिखिए पाई टू पी वाई यहां पे लिखिए सिग्मा टू पी जड जैसा configuration जैसे order में आपने electronic बिन्यास कर रखा है उसी order में आपको यहां पे भरते हुए चले जाना है उसके आगे आप लिखिए यह हो यह हो जाएगा हमारा पाई स्टार टू पी एक्स यह हो जाएगा पाई स्टार टू पी वाई आप जानते हैं कि प्रति प्रतियाबंधन जो इलेक्टरांस होते हैं या प्रतियाबंधी जो यहां पर इलेक्टरांस होते हैं जहां पर प्रतियाबंधी इलेक्टरांस भरे जाते हैं जिसका छक्षक में उनकी जो उर्जा होती है वो क्या होती है वो आबंधी का आबंधन से क्या होती है वो क्यम होती आबंधन लेक्टरान जहां पर भर जाते हैं उनसे होती है कम इसका मतलब इन दोनों की जो उर्जा होगी वो किससे होगी वो जादा होगी किससे इससे ठीक है इसकी उर्जा जोगी जादा होगी किससे इससे प्रति आबंधन लेक्टरान जहां भरे जाते हैं उनकी उर्जा कम होगी किस से जिस जहां पे आबंधन इलेक्टरान भरे जाते हैं इसलिए इनको ऊपर रखा जाता है यह हो जाएगा सिग्मा इस्टार टू पीजट यह नाम अच्छे से आप लोग नोट कर लीजिए यहां पे इलेक्टरान कैसे भरना मैं आपको ए पनाते जाएंगे उनका बहुत पाइदा होने वाला है क्योंकि यही क्लास नोट्स आप लोगों के पेपर में अच्छे नमबर आपको दिलाएंगे क्लास नोट्स ही पहला स्तर होता है आपके सफलता में इसी को आप लोग बार-बार रिवीजिजन करेंगे यही आपका शस आस्तर हो था जो आप लोग बार बार पढ़ेंगे तो हम सबसे पहला उदाधन लेते हैं बोरान का किसका लेते हैं बोरान का तो बोरान में कितने एलेक्टरन होते हैं पांच एलेक्टरन होते हैं जब इसका मॉलीक्यूल की बात करेंगे तो कितने एलेक्टरन हो जाएंगे द के लिए जब हम electronic विन्यास करेंगे तो उसको हम भरते हुए चलते हैं एक एक करके यहाँ पे हमने यह बनाया जली जली आप लोग बनाते जाएए क्योंकि एक से आपको अच्छे से समझना फिर बाकी आप लोग अपने आप से प्रैक्टिस करते हुए चले जाएंगे इतना असान टॉपिक यह है ठीक है यह यह बना रहा हूं इधर उधर करके बनाता हूं आप लोग एक सिक्वेंस में एक स्रेड़ी में बनाएगा ठीक है क्या इससे मैंने इधर जगना होने के कारण मैं इसको इधर बना देता हूं आप लोग ऐसा बिलकुल भी मत करिएगा ठीक है यह हो गया 2S यह भी हो जाएगा 2S क्योंकि अगर आप देखेंगे तो एक बुरान का इटम यहां पे एक बुरान का इटम यहां पे है यह हुआ सिगम हमने यहाँ पे 2PZ यह हमने बनाया इसके लिए Pi स्टार के लिए और यहाँ पे इसके लिए यह हुआ सिगमा स्टार 2PZ पहले हम इसको जोड़ देते हैं इसके साथ ऐसे बनाया हमने इसको ड्रा कर लिए आप लोगों ने आप जल्दी से उसका नाम लिख लिजए यहाँ पर क्या है टूपी की बात कर रहा है तो टूपी ही होगा एक लिएक लिएक यहाँ पर बhara जाए गए एक लिएक लिएक अपर बर जाया अभी मैं बताता हूँआ आपको दोने लेक्टरान यहां पर भर दिया, बुरान का दो एटम है ना, तो यहां पर भी दो एलेक्टरान हो जाएगा, पहले आप इसको अलाग अलाग एटम मानके चलिए, एक तरफ इसको छुपा लीजी, फिर उसको छुपा लीजी, दोने लेक्टरान यहां पर भरा, फिर टू पहाँ पी यहां पे एक इलेक्टरन हें यहीं होगा क्योंकि फी में कितने लेक्टरन है एक खंड़न है तो तो कितने हैं दो अब हमने भरा 2 sigma star 1s में कितने हैं 2 electron हमने भरा 2 sigma 2s में कितने हैं 2 electron हमने भरा 2 sigma star 2s2 में कितने हैं 2 electron हमने भर दिया 2 ऐसे ऐसे आपको भरते चले जाना फिर उसके बाद आगए हम pi 2px और pi 2py में तो जहां पे pi 2px और pi 2py लिखा वहीं पे भरेंगे हम electron तो πाई 2P X में भी एक और πाई 2P Y में भी एक हमने भर दिया और बाकी सारे सारे क्या जाएंगे सारे क्या रहेंगे खाली ही रहेंगे किसी को भी हम भरने की कोशिस बिलकुल भी नहीं करेंगे ये हो गया आपका उधारन बहुत ही बहतरीन तरीके से 2-3 मिनिट में आप लोगों को ये उधारन मैंने बता दिया maximum आपको किसी भी अडू का जो electronic बिन्यास करना होगा वो 20 electron का ही करना होगा उससे ज़्यादा आपको नहीं करना होगा तो पहले term में आपने पढ़ लिया less than equal to 14 electron अब दूसरा जो पढ़ेंगे हम क्या पढ़ेंगे greater than greater than 14 electron और less than 20 electron मतलब हम किसकी बात करेंगे 15 से लेकर के 20 electron की ही बात हम को यहां पर करने है कितने electron मतलब की 15 से लेकर के 20 electron की बात करने ही आप लोग हेटिंग डाली है यहां पर जहां पर total number of electrons total number of electrons greater than 15 and less than 20 या फिर 15 से लेकर के 15 से बीस तक के बीच में अब जल्दी सिसका है आप लोग electronic बिन्यास लिखिए sigma 1s sigma star 1s sigma 2s sigma star 2s sigma 2pz pi 2px equals to pi 2py pi star 2px equals to pi star 2py sigma star 2pz अब आप देखेंगे कि आप यह greater than 15 में और less than equals to 14 electron में क्या आंतर आता है 14 electron से ज्यादा में अंतर क्या है तो यह बाकि यह तो दोनों में सेम था ठीक है अब वहाँ पर क्या उर्दा यह भी सेम था यहाँ पर क्या कर रहे हैं बस इसको उठा कर दिया गया इसको उठा कर दिया कि यही किया गया अगर आप देखेंगे दोनों को मिलाएंगे तो आपको बस इतना ही अंतर देखेगा तो सबसे पहला उदारण हम लेते हैं O2 का जिसका दारण लेंगे O2 का Oxygen के अडू का एक्जामपल लेंगे जिसमें होता है शोला एलेक्टरान अपवाद आप लोगों ने देखे लिया यहाँ पर हम 16 एलेक्टरान की ही बात करेंगे सबसे पहले चालो करेंगे 16 एलेक्टरान से क्योंकि ग्रेटर दन 15 एलेक्टरान की बात कर रहा है मतलब 14 एलेक्टरान से ग्रेटर मतलब 15 एलेक्टरान से के बाद होगा sigma 2pz2 2, 2, 4, 2, 6, 2, 8, 2, 10, 10 के बाद हम भरेंगे pi 2px equals to pi 2py, यहां पे भी 10, 12, 12, 12 हो गया, अब हम लिखेंगे pi star 2px equals to pi star 2py, किता हो था 14 हुआ था, बचा हमारे पास 2 electron, तो एक यहां पे भरेंगे, एक यहां पे भरेंगे, ठीक, एक यहां पे, एक यहां पे 3 होता, तो पहले 2 यहां पे करते हैं, फिर 1 यहां पे होता, मतलब pairing हम आगे से ही चलू करेंगे, युग मुझे बनाएंगे हम, वो आगे से ही बनाएंगे, एक यहां पे था, तो 2 सबसे पहले यहीं पे होगा, ठीक है, अब हम इसका निकालते हैं, चुम्बकी ब्योहार, त दस, दस माइनस, दो, तो चार, दो छे, बटे, दो, दस में से चार, चार बटा दो, आजाएगा दो, बॉन अडर आजाएगा दो, अब आप मैंने बताया था, पिछले, जो देन, एक्वल टू फोर्टिन लिटरान के लिए, इसको मान लिए हमने के के, और इसको मान लेंग में ये दोनों लिखना है, अच्छे से दर्साना है, ठीक है, O2 का एक्जामपल हमने कर लिए, अब O2 में एक क्वेशन आप लोग जल्दी से करिए, वो भी आप लोग ट्रिक से भी कर सकते हैं, वैसे भी कर सकते हैं, O2 प्लस, O2 माइनस, O2 टू माइनस, ये तीन उग्जाम अब लोग चुम्ब की बेवहार भी निकाल सकते हैं, इसका क्याने कर लिजीए, मैंगनेटिक बेहवियर, चुम्ब की ये बेवहार भी निकालिये, दोनों थी आसानी से पक्र कर लिए, और बॉन अडर भी निकालिये, चली, मैं एक करके बता देता हूं, उसके पाद आप कर लिजेगा, क्योंकि थोड़ा थोड़ा अंतर आएगा, के के, के की डैस, सॉट फ़र हमने देख लिए, आठ एलेक्टरान यहां पर भर गए, सिग्मा टूपी जेड़ टू, फिर पाई टूपी एक्स इक्वल्स टूपाई टूपी वाई, दो, दो यहां पर भर दिया, आठ, दो दस, दस, दो बारा, बारा, दो चौदा, यहां पर सिर्फ एक लेक्टरन भरेंगे हो जाएगा, पंदर, अब इसका निकालेंगे हैं, बॉन ओर, तो बॉन ओर क्या जाएगा, दो दो चार, दो छे, छे माइनस एक गए, एक माइनस करेंगे, यह हो गया, प्रति आ अब अधी लेक्टरनों की संक्या कितनी थी, छे थी, छे में से गए, पांच, बटा दो, आजाएगा, यहां से, कितना जाएगा, धाई आजाएगा, तो बॉन ओर निकाल लिए हमने, अब ओटू प्लस का, अब ओटू टू माइनस के लिए क्लिए हो जाएगा, यहां से ले यहां पे, दो यहां पे हो जाएगा, आठ दो दस, दस दो बारा, बारा दो चोदो, 14, 14, 16, 16, 17, 17, देखिए, पहले पे इस पे होई, इस पे हुई, दो इलेक्टरन यहां पे बढ़ेगे, एक यहां पे बढ़ेगे, अब इसका bond order निकालेगे, तो क्या आ जाएगा, bond order इसका आजाएगा इसका bond order आएगा डेढ़ आप लोग calculate कर सकते हैं इसके बाद फिर इसका वाइस से आप करेंगे तो यह क्या हो जाएगा यह यहाँ पे जो pair नहीं था यह यहाँ पे भी pair हो जाएगा pi star 2px equals to pi star 2py 2 electron यहाँ पे भी 2 electron यहाँ पे भी इसका bond order आप निकालेंगे तो कितना जाएगा एक आजाएगा इसकी stability आप निकालेंगे तो सबसे ज़्यादा o2 plus की फिर o2 minus की फिर o2 2 minus की ऐसे ही आप लोग अपने हिसाब से stability निकालते रहे है magnetic behavior निकालते रहे है जहाँ पे आपको युगमित दिखाई देंगे तो वो क्या हो जाएगा डाया मैगनेटिक अनुचुम्ब की जबकि जहाँ पे आपको युगमित नहीं दिखाए देंगे electrons वहाँ पे क्या हो जाएगा प्रतिचुम्ब की हो जाएगा अब इसी के साथ अगला जो पढ़ते हम greater than 14 electrons के लिए मतलब 15 से लेकर के 20 electrons के लिए हम लोग energy label diagram देखते हैं क्या देखते हैं उड़जा अस्तर diagram देखते हैं क्योंकि जब इसका electronic विन्यास करने का तरीका थोड़ा सा उल्टा हो गया तो मैं आपको एक general एक शामाने तरीका बता देता हूँ उसी के साथ आप लोग example के साथ आप लोग करते हुए चले जाएंगे तो आप लोग जल्दी जल्दी बनाईए क्योंकि आप लोग एक बार समझ चुके ही हैं ठीक है थोड़ा सा आज जो वीडियो है तोड़ा सा लंबा length हो रही है इसकी length लंबी हो रही है duration भी लंबा हो रहा है लेकिन आप लोग बिल्कुल भी चिंता मत करिए आप लोग पढ़ने पर focus करिए खाली कितना लंबा duration हो रहा है क्या हो रहा है यह अच्छे बच्चों की निशानी नहीं है अच्छे बच्चों की पहचान उससे होती है कि आप लोग किसी भी अच्छे चीज को कितनी अच्छी से अपने अंदर गरहन कर पाते हैं और उसको अपने जियोन में कितनी अच्छे से से एक ऊपर था, फिर दो नीचे था फिर एक ऊपर था, मतलब एक हो गया हमारा भरने का यह हुआ 1s यहां पे हुआ 1s यह 2s यह 2s यह 2p यह भी 2p लिख सकते हैं आप उसके बाद अब आप लिखिए इसको sigma 1s sigma star 1s sigma 2s sigma star 2s यह हुआ sigma 2pz क्योंकि sigma 2pz में पहले लेक्टरन भरते हैं जबकि वहां पे पाई 2px और पाई 2p y में जल्दी भरते थे ठीक है यह क्या हो जाएगा पाई स्टार 2px पाई स्टार 2p y और यह हो जाएगा sigma star 2pz यह हो गया हमारा यह general एक सामान electronic विन्यास करने के बाद उर्जा अस्तर का वो end होता है क्योंकि अगर आप लोगों के लिए ज्यादा लंबी वीडियो बनाने की ज़रूत नहीं है क्योंकि अब आप लोगों का सारा टॉपिक जो है वो clear हो गया इसी के साथ आपका chapter 1 जो की बच्चे ने खाली इतना syllabus कर लिया तो पास तो आराम से ही हो जाएगा तो जो बच्चे बैग के लिए डरते हैं उनको डरने की ज़रूत नहीं है अब मैं आप लोगों के लिए चोटे-चोटे वीडियो ले कर के आँगों ददस पंदर मिन्ट के जिसमें आप लोगों के ल जिसमें आप लोगों को IUPAC और बहुलक पढ़ाए जाएगा वो दो चप्टर में आपको डिटेल में बगराऊंगा और बाकी वाटर एंड इट्स हार्डनेस वाटर मतलब जल और उसकी कटोड़ता आप लोग इंटरेस एक्जाम के प्रेपरेशन के टाइम में पढ़े इधन अच्छा कैसे होता है यह सब आप लोग अच्छे से पढ़ चुके थे इंटरेस एक्जाम के प्रेपरेशन में ही लेकिन आपके लिए मैं नोट्स दो तीन चेप्टर का दे दूँगा वहाँ पर आप उसको अच्छे से पढ़ लेंगे रिवायच कर लेंगे और आप आपका पेपर बिलकुल अच्छा दाने वाला मैं आपको बरसा दिलातेता हूं इसके साथ आपका वीडियो होता है एंड धन्यवाद दोस्तों